मंगल मैत्री स्टूडेंट्स, हम लोग नई समस्याएँ चैप्टर पढ़ रहे थे, जो हमारी पुस्तक भारत की खोज में संकलित है। इसी पाठ को हम आगे पढ़ते हैं कि पंद्रह ईस्वी से आरंभ होने वाले अपने लंबे शासनकाल के लगभग 50 वर्ष के दौरान वह बराबर इसी लक्ष्य की पूर्ति के लिए कोशिश करता रहा। बहुत से स्वाभिमानी राजपूत सरदारों को उसने अपनी ओर मिला लिया। उसने एक राजपूत राजकुमारी से शादी की। उसका बेटा और वारिस जहांगीर इस तरह आधा मुगल और आधा हिंदू राजपूत था। जहांगीर का बेटा शाहजहां भी राजपूत माँ का बेटा था, इसलिए वह तुर्क मंगोल वंश, तुर्क या मंगोल होने की अपेक्षा कहीं अधिक भारतीय था। स्टूडेंट्स, हम लोग इस पाठ में ये पढ़ेंगे कि अकबर का जो शासनकाल था वो कब से प्रारंभ हुआ, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी से। फिर अकबर के बेटे और पोते का नाम जो आधे मुगल और आधे राज हिंदू राजपूत थे, जहाँ जहांगीर और शाहजहां। अकबर की पत्नी का नाम क्या था जो राजपूत थी? वो थी जोधाबाई। अकबर किस राजपूत राजा को हराने में असफल रहा? इसी पैराग्राफ को हम लोग आगे पढ़ते हैं कि राजपूत राजघरानों से संबंध बनाने से उसका साम्राज्य बहुत मजबूत हुआ। इस मुगल राजपूत सहयोग ने जो बाद के शासकों के शासन में भी इसी तरह चलता रहा, केवल सरकार, प्रशासन और सेना को ही नहीं, कला, संस्कृति और रहन सहन को भी प्रभावित किया। पर अकबर को पर अकबर को राजपूताना में मेवाड़ के राणा प्रताप की अभिमानी और अदम्य आत्मा का दमन करने में सफलता नहीं मिली। महाराणा प्रताप एक ऐसे शूरवीर, एक ऐसे स्वाभिमानी राजा थे जिन्होंने अकबर के सामने कभी घुटने नहीं टेके, जंगलों में मारे मारे फिरते रहे, लेकिन वो समझते थे कि ये विदेशी विजेता आक्रांता है और इसके सामने मैं कभी घुटने नहीं टेकूंगा। उन्होंने अपने परिवार को भी घास की रोटियां खिलाई, लेकिन वो जंगलों में भटकते रहे। उन्होंने अकबर की अधीनता को स्वीकार नहीं किया। फिर अकबर ने अपने चारों ओर अत्यंत शक्तिशाली लोगों का समुदाय इकट्ठा किया था जो उसके आदर्शों के प्रति समर्पित थे। इन लोगों में फैजी और अबुल फजल नाम के दो मशहूर भाई, बीरबल, राजा मान सिंह और अब्दुल रहीम खान खाना शामिल थे। उसने एक ऐसे नए समन्वित धर्म की शुरुआत करने का प्रयास किया जो सबको मान्य हो। स्वयं अकबर निश्चित रूप से हिंदुओं में उतना ही लोकप्रिय था जितना मुसलमानों में। और मुगल वंश भारत में इस तरह स्थापित हुआ जैसे वह भारत का अपना वंश हो। तो उसके समय में कौन-कौन से ऐसे विद्वान थे जो कि जिन्होंने बहुत प्रसिद्धि प्राप्त की। तो उसमें थे, इसके लिए प्रश्न हम बनाएँगे कि अकबर ने अपने चारों ओर किन अत्यंत प्रतिभाशाली लोगों के समुदाय को इकट्ठा किया था। वो थे फैज़ी और अब्बुल फजल नाम के दो मशहूर भाई, बीरबल, राजा मानसिंह और अब्दुल रहीम खान खाना। फिर अकबर ने जो इमारत खड़ी की थी वह इतनी मजबूत थी कि दुर्बल उत्तराधिकारियों के बावजूद वह कितने साल तक कायम रही? इसका उत्तर है सौ साल तक। इस पैराग्राफ का क्या अर्थ है कि वो दुर्बल इमारत, कौन सी दुर्बल और कमज़ोर इमारत? वो जो उसके आगे के उत्तराधिकारी थे, जिनमें आपस में शासन के लिए, सिंहासन के लिए लड़ाइयाँ हो रही थी, वो दुर्बल उसके उत्तराधिकारी, लेकिन उसने इतनी मजबूत नींव डाली थी कि वो उसके बावजूद भी सौ साल तक चलती रही। फिर अगर हम देखें तो यांत्रिक उन्नति और रचनात्मक शक्ति में एशिया और यूरोप के बीच अंतर। अकबर के दरबार में पुर्तगाली जेसुइट बताते हैं कि उसकी दिलचस्पी बहुत सी बातों में थी और वह उन सब के बारे में जानकारी हासिल करना चाहता था। उसे सैनिक और राजनीतिक मामलों का पूरा ज्ञान तो था ही, साथ ही बहुत सी यांत्रिक कलाओं का भी। फिर भी यह अजीब बात है कि उसकी जिज्ञासा एक बिंदु पर जाकर रुक गई। उसे यांत्रिक उन्नति का, रचनात्मक शक्ति का, बहुत सारी चीज़ों का ज्ञान था अकबर को, लेकिन फिर भी एक गलती उसने कहीं ना कहीं की थी। विदेशों में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, उसने इस तरफ ध्यान नहीं दिया और एक ही बिंदु पर आकर, और वो था भारतवर्ष, वहीं आकर के वो।